इंदौर शहर की पहली कचरा मुक्त कॉलोनी, इंदौर की एक ऐसी कॉलोनी जहां कचरा उठाने नहीं आती निगम की गाड़ी। पहली जीरो वेस्ट कॉलोनी जहां अब नहीं आती निगम की गाड़ी। महात्मा गांधी द्वारा देखा गया स्वच्छ भारत का सपना अब साकार होने लगा है, जिसका जीता जागता उदाहरण है इंदौर का परमाणु नगर। आपको याद ही होगा कि 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन देश भर में व्यापक तौर पर राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में शुरू किया गया था। महात्मा गांधी के स्वच्छ भारत के सपने को इंदौर में परमाणु नगर के रहवासियों ने साकार कर दिखाया है। दरअसल इंदौर कैट रोड स्थित परमाणु नगर शहर की पहली जीरो वेस्ट कॉलोनी बन गई है। यहाँ से अब बिल्कुल भी कचरा बाहर नहीं जाता है। यहाँ तक कि इंदौर नगर निगम की कचरा गाड़ी ने भी यहाँ आना बंद कर दिया है। यहाँ के रहवासी गीले सूखे कचरे से खाद बनाकर गार्डन की खूबसूरती को बढ़ा रहे हैं। साथ ही साथ सूखे कचरे को इकट्ठा कर नगर निगम को बेचकर कमाई भी कर रहे हैं। यदि कोई रहवासी कॉलोनी में गंदगी फैलाता नजर आता है तो सोसाइटी में लगे सीसीटीवी कैमरों के माध्यम से जांच करने के बाद उस पर तीन सौ रुपए का जुर्माना भी लगाया जाता है। यदि ज्यादा गंदगी होती है तो जुर्माना ज्यादा भी लगाया जाता है। इस कॉलोनी में तकरीबन सत्तावन परिवार रहते हैं। यहाँ के रहवासी जी एन नायर बताते हैं कि पंद्रह फरवरी ऐसा है जो घर में ही गीले कचरे को कंपोस्ट कर रहे हैं। यहाँ के रहवासी जी एन नायर बताते हैं कि पंद्रह परिवार ऐसे हैं जो घर में ही गीले कचरे को कंपोस्ट कर रहे हैं। बयालीस परिवारों के लिए एक महिला रोजाना डोर टू डोर गीला कचरा इकट्ठा करती है और कॉलोनी में निगम द्वारा बनाए कंपोस्ट पीट में डालती है। यहीं पर खाद को तैयार किया जाता है। खाद तैयार हो जाने के बाद उसे गार्डन में पेड़ पौधे के लिए उपयोग में लाया जाता है। परमाणु नगर के लोगों की ये मुहिम अब रंग लाने लगी है। इस व्यवस्था को देखने दूर दूर से लोग आ रहे हैं। बाइट जी एन नायर रहवासी, बाइट जी एन नायर रहवासी। हर घर के सामने बने गार्डन से निकलने वाले सूखे कचरे को हर सोमवार माली डोर टू डोर इकट्ठा करता है। इस कचरे को सूखे कंपोस्ट पीट में डाला जाता है। कंपोस्ट प्रक्रिया होने के बाद दोनों पीट से निकलने वाली खाद को कॉलोनी के बड़े गार्डन में उपयोग किया जाता है, जिससे गार्डन के पेड़ पौधे हरे भरे हो रहे हैं। हर घर से निकलने वाली रद्दी जैसे पेपर, किताबें, पॉलीथीन, कांच व प्लास्टिक की बोतल प्रत्येक रविवार को व्हाट्सएप ग्रुप पर सूचित कर इकट्ठा की जाती है। फिर इसे नगर निगम को रिसाइकल करने के लिए ढाई रुपए किलो के हिसाब से बेच दिया जाता है। परमाणु नगर के रहवासियों की ये सोच सही मायने में इंदौर को नंबर वन बनाने में कारगर साबित हो रही है। ये मुहिम लोगों के लिए प्रेरणा के साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वच्छ भारत मिशन के सपने को एक कदम और आगे ले जा रही है। इंदौर से संवाददाता आशीष सिंह की रिपोर्ट।
हाँ सर, सुबह की शुरुआत कैसे होती है?
ये हमारा एक एम्प्लॉई है, वो घर घर जाके जो सेपरेट करा हुआ कचरा है, जैसे कि किचन वेस्ट के लिए अलग डस्टबिन है और ड्राई वेस्ट के लिए अलग से रखा है और तीसरा एक है जो हज़ार्डस वेस्ट निकलते हैं उसके लिए, वो सेपरेट कलेक्ट करके पीछे हमारा जो डिस्पोजल प्लेस है, जो मैनेजमेंट रखा है उसमें वेस्ट मैनेजमेंट का, वहाँ जाके उसको सेपरेट जगह पे उसको डिपॉजिट करते हैं। उसके बाद में फिर आ, उसको हम लोग ने उसको दोनों जैसा गार्डन वेस्ट होते हैं, हफ्ते में एक दिन मंडे को सुबह घर घर जाके हमारा जो गार्डनर है वो कलेक्ट करते हैं। उसमें पूरा कलेक्ट करके फिर ले जाके उसको गार्डन वेस्ट का जो डिस्पोजल जगह है उधर उसको खाद बनाने का प्रक्रिया में डाल देते हैं। उसमें
और फिर उसी खाद को गार्डन में?
उसी खाद को हम लोग पूरा परमाणु नगर जो गार्डन है उसमें इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे प्लांटेशन है उसी पे इस्तेमाल करते हैं उसका।
सर 2003 से आपने जैसे शुरुआत की है, वहाँ से थोड़ा सा बताइए।
जी जी। ये परमाणु नगर में जब जो पहले मकाने बनाना शुरू हो गया था, उसी समय से लेके हम लोग ये चाह रहे थे कि इसको एक आदर्श रहवास बनाएं। उसी डायरेक्शन को लेके हम लोगों ने कलेक्शन, कचरे का कलेक्शन का बारे में सोचा था। हमारा जो मेन यहाँ का जो इसका जो शुरुआत किया था डॉक्टर डी डी बावलकर जी ने, पद्मश्री, तो उनका एक परिकल्पना था कि एक अच्छा ऐसा आदर्श रहवास बनाए परमाणु नगर को, आगे जाके यहाँ जो भी रहने आते हैं वो अच्छा से रह पाए, मतलब एनवायरमेंटली फ्रेंडली रह पाए उसमें। उस हिसाब से हम लोगों ने शुरुआत किया था। 2003 से किचन वेस्ट को उसको खाद में कन्वर्ट करने का प्रक्रिया शुरू किया था। उसका बाद में जब वो सक्सेसफुल रहा, फिर उसके आगे करीब पिछले तीन साल से हम लोग उसको ड्राई वेस्ट का और गार्डन वेस्ट ये सब अलग अलग करने लगा है। और
मुहिम चली थी स्वच्छ भारत अभियान, उसमें और इसमें क्या अंतर है?
जी। नहीं, पहले लोगों में इतना अवेयरनेस नहीं था, क्यों अपना शुरू में कहीं भी कचरा फेंकते थे, उसके बाद में कुछ भी सामने हाथ में जो भी वेस्ट था, कुछ पेपर हो या जो भी है वो फेंकने लगते थे। मगर आज में क्या है, अवेयरनेस आ गया। यदि मेरे पास कुछ कचरा आ भी गया तो मैं आसपास में देखते हैं कि कहीं उसका डस्टबिन मिले उधर डाले, तो ये डेफिनेटली ये फ़र्क तो पड़ा है, उसमें कोई डाउट नहीं है। अवेयरनेस काफ़ी आया, बच्चों तक अवेयरनेस आया है, इसका फ़ायदा रहेगा आगे।
आपका नाम सर?
मेरा नाम है जी आर नायर, मैं परमाणु नगर का रहवासी हूँ।
या को कि अगर हम ऐसा करते हैं तो आगे के लिए हमारे लिए ही फ़ायदा क्या है कुछ मैसेज?
देखिए इसमें ये देखिए कि हम लोग कर सकते हैं ये। जब परमाणु नगर एक छोटा सी जगह है, कॉलोनी है, वो लोग कर सकते हैं तो सभी कर सकते हैं उसमें। बस इतना है कि आपका थोड़ा से उसका आ, सोच को बदलना पड़ेगा, लोगों में अवेयरनेस लाना पड़ेगा कि क्यों करने जा रहा है। उसका फ़ायदा तो डेफिनेटली जो रहता है उन्हीं को ही मिलना है। पूरा देश में इस तरह का कुछ मैनेजमेंट यदि खुद कर ले तो बेटर यही होगा, क्योंकि इंडिविजुअली मैनेज करना बहुत आसान रहेगा। कोई पर्टिकुलर कॉलोनी उनका कचरे का जो वेस्ट मैनेजमेंट यदि वो उन्होंने कर लिया, हर कॉलोनी करने लगा तो कहीं बाहर भी कहीं कचरा नहीं दिखेगा आपको।
कई लोग सीखने भी आते होंगे।
सीखने के लिए देखिए अभी तक कोई कुछ कॉलोनी वाला आए थे तो किस तरह से आप लोग उसको मैनेज करते हो देखने के लिए, डेफिनेटली एक दो लोग, एक दो कॉलोनी से लोग आए थे। बाकी कुछ डेलीगेट्स आते हैं, वो लोग भी परमाणु नगर देख के किस तरह से उसका मैनेजमेंट, किस तरह से वेस्ट मैनेजमेंट होते हैं वो देख के चले जाते हैं।
तो इस मुहिम में पूरे रहवासियों का
पूरे या उसका सपोर्ट तो उन्हीं का ही है, उनका वजह से तो सक्सेसफुल हुआ है।
जी।
हाँ, ऐसा नहीं है कि वो एक व्यक्ति दो व्यक्ति नहीं है, पूरा परमाणु नगर में जितना भी रहवासी है वो सब कोऑपरेट करते हैं और सपोर्ट करते हैं और बाकी ये इसमें भागीदारी भी है उनका, पूरा क्लीन रखने का पूरा इसी में उसका भागीदारी है।
ज़ीरो वेस्ट कॉलोनी का दर्जा प्राप्त हुआ है। मध्य प्रदेश में एक पहली कॉलोनी है जिसे ज़ीरो वेस्ट।
जी, ये परमाणु नगर जो फर्स्ट कॉलोनी पूरा मध्य प्रदेश में जीरो वेस्ट कॉलोनी डिक्लेयर किया है।
हाँ जी सर।
और यहाँ से हम लोग जो ड्राई वेस्ट निकलते हैं उससे भी हमको इनकम हो रहा है उसमें।
अच्छा।
जी, तो मतलब
तो कैसा महसूस होता है सर? प्राउड फील होता है कि?
या डेफिनेटली उसमें कोई डाउट नहीं है। ये are proud of being in Parmanu Nagar. और पूरा हमें अभी आजकल काफ़ी लोगों ने बाहर भी पूछने लगा है कि परमाणु नगर का नाम से अच्छा उधर क्या ये पेपर में आया है, न्यूज़ में आया है, इस तरह का किस तरह से चल रहे हैं, सब वो लोग फीडबैक लेते ही है।